नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है TOP Gk MCQ सीरीज, जिसमें हम प्रीवियस ईयर के जीके क्वेश्चंस को यहाँ पे कवर करते हैं। और जैसा आप जानते हैं, सिर्फ क्वेश्चन आंसर को कवर नहीं करते, इनसे रिलेटेड जितने आपके एक्स्ट्रा फैक्ट्स होते हैं एक क्वेश्चन से रिलेटेड, उन सबको हम यहीं पे डिस्कस कर जाते हैं, जिससे आपका प्रॉपर रिवीजन भी यहां पर हो जाता है और प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन भी आपके सॉल्व हो जाते हैं। ये हमारा इस सीरीज का 27वां पार्ट है। अगर आपने इस सीरीज के प्रीवियस क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन प्रस्तावना के संदर्भ में सही है? तो प्रस्तावना के बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही है, चलिए देखते हैं। पहला स्टेटमेंट है कि प्रस्तावना संविधान का एक भाग है, तो ये आपका सही है। दूसरा स्टेटमेंट है प्रस्तावना को संशोधित नहीं किया जा सकता, तो ये वाला स्टेटमेंट गलत है। प्रस्तावना को संशोधित किया जा सकता है, अब तक प्रस्तावना को एक बार संशोधित भी किया जा चुका है। 1976 में जो 42वां संवैधानिक संशोधन था ये किया गया था, जिसमें प्रस्तावना को संशोधित किया गया था और प्रस्तावना में तीन नए शब्द समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की एकता और अखंडता को जोड़ा गया था। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट आपका गलत है, केवल पहला वाला स्टेटमेंट यहां पर सही है। ठीक है, प्रस्तावना से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण बातें उनको यहां पर देख लेते हैं। भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है, यहां पर प्रस्तावना होगा, ठीक है, संविधान की प्रस्तावना की अवधारणा को अमेरिका से लिया गया है। तो इसको याद करेंगे कि हमारे संविधान की एक उद्देशिका होगी, प्रस्तावना होगी। ये अवधारणा कहां से ली गई है? अमेरिका से ली गई है। प्रस्तावना की भाषा को हमने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया है। दोनों बातें अलग-अलग हैं। प्रस्तावना होगी ये हमने अमेरिका से लिया है और प्रस्तावना की भाषा क्या होगी वो हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है। तो इन दोनों को आपने याद करना है। दूसरा, प्रस्तावना को संविधान का भाग नहीं माना गया था, यह माना गया बेरुबारी यूनियन केस में जो 1960 में हुआ था। क्वेश्चन बनता है कि किस विवाद में प्रस्तावना को संविधान का भाग नहीं माना गया, तो वो था बेरुबारी केस। किसमें माना गया? ये माना गया केशवानंद भारती केस में प्रस्तावना को संविधान का भाग माना गया। तो दोनों याद करना है, दोनों पूछा जाता है। अंततः निर्णय ये था जिसमें इसको संविधान का भाग माना गया, इसीलिए हमारा जो पहला वाला स्टेटमेंट था ये संविधान का भाग है, वो सही है। ठीक है, ये चार पॉइंट्स आपको याद करना है। प्रस्तावना को संविधान की कुंजी भी बोला जाता है, ये भी याद करेंगे। अंबेडकर ने संविधान की कुंजी आर्टिकल 32 को कहा था, लेकिन अगर अंबेडकर का नाम ना पूछा जाए, ओवरऑल पूछा जाए किसे कहते हैं, आप प्रस्तावना को बताएंगे। ठीक है, इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बनते रहते हैं।
देश के शासन में मूलभूत है और विधि बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा। यह निम्न में से किसके संबंध में कहा गया है? तो शासन में मूलभूत हैं और जब कोई कानून बनाएंगे तो उसमें इन तत्वों को लागू करना राज्य का काम होगा, यह कहा गया है डीपीएसपी के बारे में। जो directive principle of state policy है इनके बारे में यह स्टेटमेंट दिया गया है। डीपीएसपी हमारे संविधान के भाग चार में है। आर्टिकल 36 से लेकर इक्यावन तक डीपीएसपी के बारे में बताया गया है। डीपीएसपी को हमने आयरलैंड के संविधान से लिया है। क्वेश्चन बनता है, हमारे संविधान में जो directive principle of state policy है कहां से लिए गए हैं? इनको आयरलैंड से लिया है। आयरलैंड ने इनको कहां से लिया है? आयरलैंड ने इनको स्पेन से लिया है। इसको भी याद करेंगे, ठीक है। डीपीएसपी के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी बन चुका है। अगर आपका डीपीएसपी का कोई पार्ट कमजोर है, डीपीएसपी के आर्टिकल्स आपके कमजोर हैं, तो आप उनको यहां पे जाके कवर कर सकते हैं। नेक्स्ट है, लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व ही भंग किया जा सकता है, कौन करता है? तो लोकसभा को उसकी समाप्ति से पहले, आप जानते हैं लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? पांच वर्ष का होता है। इसको समय से पहले भी भंग कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? मंत्रिपरिषद की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा को भंग किया जा सकता है। कहीं कहीं पर मंत्रिपरिषद दे देता है और मंत्रिपरिषद का प्रमुख कौन होता है? प्रधानमंत्री। तो प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति, दोनों इसके सही आंसर है। अब तक भारत में कौन सी लोकसभा चल रही है? अभी चल रही है सत्रहवीं लोकसभा। कितनी लोकसभा को समय से पहले भंग किया जा चुका है? अब तक आठ लोकसभा को समय से पहले भंग किया जा चुका है। पहली बार किया गया था 1970 में, इसके बाद 1977 में किया गया, उन्नीस सौ उन्यासी में किया गया, इसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में किया गया, 1989 में किया गया, 1991 में किया गया, इसके बाद उन्नीस सौ सत्तानवे और 1999। ये आठ लोकसभाएं हैं जिनको समय से पहले समाप्त किया गया मंत्रिपरिषद प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा। इनको आपने याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा यह प्रावधान किया गया कि राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा केवल मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश प्राप्त होने पर ही कर सकता है? तो पहले सिर्फ सिफारिश थी, प्रॉपर वहां पर एक्सप्लेन नहीं किया गया था कि सिफारिशें किस तरीके से, लेकिन 1978 में एक संशोधन किया गया, चवालीसवां संविधान संशोधन, और इसके तहत यह बनाया गया कि केवल लिखित सिफारिश पर ही इमरजेंसी को लागू किया जा सकेगा। इसको आपने याद करना है। जो चवालीसवां संशोधन है, आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। 1978 में होता है, जनता पार्टी की सरकार करती है, मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री होते हैं।
दो चेंजेस होते हैं इमरजेंसी को लेकर के। पहला चेंज तो यही है कि राष्ट्रपति अब मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर लगाएगा, और दूसरा चेंज ये होता है कि अभी तक इमरजेंसी में आंतरिक अशांति शब्द को वहां पर लिखा गया था संविधान में, ठीक है। आंतरिक अशांति शब्द को प्रॉपर एक्सप्लेन नहीं किया गया था किस प्रकार की अशांति, तो जनता पार्टी की सरकार इसको हटा देती है और इसकी जगह पर सैन्य विद्रोह या सशस्त्र विद्रोह को लिख देती है। तो ये भी आपको याद करना है कि ये चेंज कब किया गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा मुद्रा स्फीति तथा बेरोजगारी के मध्य संबंधों को कौन दर्शाता है? तो कौन सा ग्राफ है, कौन सा कर्व है जो मुद्रा स्फीति और बेरोजगारी के बीच के संबंधों को दर्शाता है? सही आंसर है हमारा फिलिप्स वर्ग। फिलिप वक्र जो होता है ये बेरोजगारी और मुद्रा स्फीति, मुद्रा स्फीति यानी कि चीजों के दाम कई सारे बढ़ जाना, इनकम ज्यादा ना बढ़ना, उसको बोला जाता है इन्फ्लेशन यानी मुद्रा स्फीति। तो इसका और बेरोजगारी का संबंध फिलिप चक्र को दर्शाता है, फिलिप वक्र इसको दर्शाता है। ये वक्र बताता है कि जब मुद्रा स्फीति कम होती है तो बेरोजगारी बढ़ जाती है, और जब मुद्रा स्फीति बढ़ती है तो बेरोजगारी कम हो जाती है। इसको आपने याद करना है, ठीक है। एक है यहां पर लॉरेंज वक्र, इसको भी याद करेंगे, ये भी बहुत बार पूछा जाता है। जो इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन होता है असमान तरीके से, उसको दर्शाता है लॉरेंज वक्र, ठीक है। तो आय के वितरण में जो असमानताएं होती हैं उसे कौन दर्शाता है? लॉरेंज वक्र, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इस सीरीज को हम और ज्यादा बेहतर करने का प्रयास करें और कोशिश करें सारे सेगमेंट के इसमें हम क्वेश्चन को इंक्लूड करें जो आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें हम हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स सारे क्वेश्चंस को, विविध क्वेश्चंस को यहाँ पर कवर करते हैं। तो इकोनॉमिक्स का ये काफी रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार पेपर में पूछा जाता है कि घाटे की वित्तीय व्यवस्था को अर्थव्यवस्था पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है। तो देखिए, घाटे की वित्त व्यवस्था यानी कि जितना इनकम सरकार की हो रही है उससे ज्यादा वो पैसा खर्च करती है, ये नॉर्मल सी बात है। तो फिर उसको पूरा करने के लिए सरकार के पास क्या ऑप्शन बचता है? एक मेन ऑप्शन बचता है कि सरकार ज्यादा पैसे को छापेगी, और ज्यादा पैसा छापने से क्या होगा? मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि हो जाएगी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर यहां पर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में मुद्रा स्फीति के प्राकलन का सबसे प्रचलित माप क्या है? तो मुद्रा स्फीति को मापने का दो पैमाने होते हैं, एक होता है डब्ल्यूपीआई, एक होता है सीपीआई। डब्ल्यूपीआई यानी कि होलसेल प्राइस इंडेक्स, जिसको यहां पर लिखा है थोक मूल्य सूचकांक, और एक होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, जो यहां पर लिखा है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक।
भारत में बात करें मुद्रास्फीति को मापने की जो सबसे प्रचलित माप है, 2014 से पहले ये डब्ल्यूपीआई था, 2014 के बाद इसको सीपीआई में चेंज कर दिया गया। तो वर्तमान में भारत में मुद्रास्फीति किसमें मापी जाती है? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स यानी उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में मापी जाती है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा आरबीआई का लेखा वर्ष क्या होता है? तो ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, कई सारे एग्जाम में पूछा जाता है। आरबीआई का लेखा वर्ष होता है 1 अप्रैल से 31 मार्च। पहले ये 1 जुलाई से 30 जून का होता था, लेकिन 2020 के बाद आरबीआई का जो लेखा वर्ष है उसे बदल दिया गया है। अब ये जो नॉर्मल लेखा वर्ष चलता है भारत में, चाहे वो सरकार का चले, वही अब आरबीआई का चलता है 1 अप्रैल से 31 मार्च। ठीक है, आरबीआई की बात करें, आरबीआई की स्थापना कब होती है? आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। ठीक है, आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? 1935 में। वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है? वर्तमान में गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। इनका नाम भी याद करेंगे, ये आरबीआई के 25वें गवर्नर हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? एक तरफ जगह का नाम दिया गया है, दूसरी तरफ ये जगह किस खनिज के लिए फेमस है ये बताई गई है। कौन सा वाला सही नहीं है, चलिए देखते हैं। जो कुद्रेमुख है, पहले मैं आपको इनके राज्य बता देता हूं क्योंकि कई बार पूछ लेता है कि कुद्रेमुख आपका कहां है, कोलार जो खान है ये कहां है। कुद्रेमुख और कोलार ये दोनों कर्नाटक में आते हैं। ठीक है, कोडरमा की बात करें ये आपके झारखंड में है और जावर की बात करें ये आपके राजस्थान में है। ठीक है, जो कुद्रेमुख है ये लौह अयस्क के लिए फेमस है, तो ये वाला आपका सही है। जो कोलार सोने की खान है ये सोने की काफी महत्वपूर्ण खान है, तो कोलार ये सोने के लिए फेमस है। कोडरमा की बात करें ये आपका चांदी के लिए फेमस नहीं है। कोडरमा आपका झारखंड में है और ये माइका यानी अभ्रक का एक महत्वपूर्ण केंद्र है, तो इसको आपने याद करना है। कोडरमा किसका क्षेत्र है? माइका यानी अभ्रक का क्षेत्र है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार ये पेपर में आता है। जावर जो कि राजस्थान में है ये जस्ता के लिए फेमस है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट खनिज और उनके प्राप्त के महत्वपूर्ण जगहें आपसे पूछी जाती हैं। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किस महासागर से होकर गुजरती है? तो जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है, इंटरनेशनल डेट लाइन, ये कहां से होकर गुजरती है? ये होकर गुजरती है प्रशांत महासागर से। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। इस रेखा को लेकर भी कुछ बातें पूछी जाती हैं, उनको देख लेते हैं। यह रेखा आर्कटिक सागर, चूकी सागर, बेरिंग स्ट्रेट और प्रशांत महासागर से होकर गुजरती है। तो कहां कहां से गुजरती है यही आपसे पूछा गया था। अगली बार हो सकता है आपको ये दे दे या अगली बार इन तीनों के नाम दे दे और पूछे इनमें से किससे नहीं गुजरती है। तो इन चारों से होकर गुजरती है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, जो 180 डिग्री देशांतर रेखा है, इसी को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा बोला जाता है। अठारह सौ चौरासी में वॉशिंगटन में इसे निर्धारित किया गया था। इसको भी याद करेंगे। ये तीन इंपॉर्टेंट बातें अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को लेकर के।
निम्नलिखित में से किसने उर्दू में तहजीबुल अखलाक नामक मासिक पत्रिका प्रारंभ करी थी? तो एक ऐसी ही पत्रिका आपसे पेपर में पूछी भी गई थी। कुछ पत्रिकाएं खासतौर पे 1900 पहले की ज्यादातर पूछी जा रही हैं। यह पत्रिका 1872 में आई थी और इसे सर सैयद अहमद खान के द्वारा शुरू किया गया था। तो ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर यहां पर हो जाएगा। 1871 में करते हैं, ठीक है, इसको करेक्शन करना। 1871 में इसकी शुरुआत करते हैं और 1961 तक ये पत्रिका चलती है। फिर 61 में इसको बंद कर दिया जाता है और 1981 से ये दोबारा कंटिन्यू हो जाती है। तो काफी पुरानी पत्रिका है तहजीब उल अखलाक और इसको शुरू करते हैं सर सैयद अहमद खान। इनको लेकर के एक क्वेश्चन और पूछा जाता है। इन्हीं सर सैयद अहमद खान के द्वारा 1875 में एक कॉलेज की स्थापना की गई थी, मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज। किसने बनाया था? सर सैयद अहमद खान ने 1875 में। और यही कॉलेज 1920 में क्या बदल जाता है? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसको भी आपने याद करना है। क्वेश्चन बनता है कि ये जो इनके द्वारा कॉलेज बनाया गया था मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, ये अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में कब कन्वर्ट हुआ? ये बना 1920 से, यानी कि इसका नाम परिवर्तन कर दिया गया। तो दोनों आपने याद करना है, ठीक है। अष्ट दिग्गज किसके दरबार में रहते थे? तो बहुत बार हम इन क्वेश्चन को करते हैं, यहाँ पर कई बार हम इसको कर चुके हैं और इस सीरीज का फायदा भी आपको यही होता है कि जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं फैक्ट के साथ बार बार आपके सामने आते रहते हैं। चीज़ों को मैं कोशिश करता हूं लिंक करने का, यहाँ पर प्रयास करने की। और कुछ फ्रेंड्स ने कमेंट्स किए थे कि जो मैं लिखता हूं यहाँ पर, क्योंकि मैं मोबाइल में लिखता हूं तो थोड़ा क्लियर नहीं लिख पाता, तो मैंने कोशिश करी फैक्ट्स को भी मैं अब यहीं पर इंक्लूड करता हूं ताकि आपको और ज़्यादा अच्छे से समझ में आ सके। तो इस तरीके से आपको सारे जो जीके होता है उस पर आपकी जो कमांड है और ज़्यादा मजबूत हो जाती है। क्वेश्चन के साथ साथ आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने शुरू हो जाते हैं जब आप एक क्वेश्चन से रिलेटेड एक जैसे फैक्टों को एक जगह पर कवर कर जाते हैं। इससे आपको उनको रटना नहीं पड़ता, आपको वो चीज़ें ऑटोमेटिकली याद हो जाती हैं। और इसी के लिए ये वाली जो हमारी रिवीजन सीरीज है जीके की, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी हेल्पफुल भी साबित होगी आपके एग्जाम में। अगर हम क्वेश्चन की बात करें, कई बार मैं आपको क्लियर करते हुए चलता हूं कि दो टर्म्स हैं, एक है आपका अष्टदिग्गज जो प्रश्न में लिखा है और एक है आपका अष्टप्रधान, ठीक है, ये दोनों अलग-अलग हैं। अष्टदिग्गज जो थे ये आठ तेलुगु कवियों का एक ग्रुप था जो कि कृष्णदेव राय के दरबार में रहते थे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अष्टदिग्गज कृष्णदेव राय के दरबार में आठ तेलुगु कवियों को कहा जाता था, ठीक है। जबकि जो अष्टप्रधान है शिवाजी के, जो छत्रपति शिवाजी थे, इनके मंत्रिमंडल को अष्टप्रधान बोला जाता था। तो अष्टदिग्गज पूछेगा तो कृष्णदेव राय, अष्टप्रधान पूछेगा छत्रपति शिवाजी, दोनों को आपने याद करना है, ठीक है।
नेक्स्ट है, पहली बार किसी के सती होने का प्रमाण कहां से प्राप्त हुआ है? तो पहली बार हमें सती प्रथा के साक्ष्य ये कहां से मिला है? ये मिलता है एरण अभिलेख से, ठीक है। और एरण अभिलेख किसका है? तो गुप्त शासक भानुगुप्त का है। 510 ईस्वी का ये अभिलेख है और इस अभिलेख में पहली बार सती होने का प्रमाण हमें देखने को मिलता है। काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य हमें कहां मिलता है? आप बताएंगे एरण अभिलेख। कई बार सिर्फ ऐसे पूछ लेता है एरण अभिलेख किसका है, आप बताएंगे भानुगुप्त का है, ठीक है। कब का है? 510 ईस्वी का है। इस अभिलेख में यह बताया गया है कि भानुगुप्त का एक सेनापति था जिसका नाम था गोपराज, और इसकी मृत्यु हो जाती है और इसकी मृत्यु के बाद इसकी पत्नी के सती होने का प्रमाण यहां पर दिया गया है, विवरण यहां पर दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है, किस युद्ध के बाद बाबर ने गाजी की उपाधि धारण करी थी? यह भी एक रिपीटेड क्वेश्चन है, पूछा जाता है। बाबर के द्वारा भारत में चार प्रमुख युद्ध लड़े गए थे और इनको लेकर क्वेश्चन बनते हैं। गाजी की उपाधि बाबर ने खानवा के युद्ध के बाद धारण करी थी। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। खानवा का युद्ध बाबर का 1527 में होता है, मेवाड़ के राजा राणा सांगा के साथ। इस युद्ध में बाबर जिहाद का नारा देता है और विजय के बाद गाजी की उपाधि यानी काफिरों को मारने वाला इसकी उपाधि धारण करता है। तो इसको भी आपने याद करना है। यह भी पूछा जाता है कि बाबर ने जिहाद का नारा किसमें दिया था, तो खानवा के युद्ध में दिया था और जीतने के बाद गाजी की उपाधि वो धारण कर लेता है। बाबर के कुछ इंपॉर्टेंट युद्ध जहां से क्वेश्चन बनते हैं उनको देख लेते हैं। पानीपत की पहली लड़ाई ये बाबर और लोधी वंश के राजा इब्राहिम लोधी के बीच में लड़ी गई थी 1526 में। इसी लड़ाई में बाबर ने पहली बार तुलुगमा पद्धति का इस्तेमाल यहां पर किया था, इसको भी याद करेंगे। और पहली बार भारत में तोपों का इस्तेमाल भी यहीं पर हुआ था, बाबर के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन बनता है, युद्ध की तुलुगमा पद्धति किसके द्वारा लाई गई भारत में, तोपों का इस्तेमाल किसने किया? आप बताएंगे बाबर ने किया, ठीक है। और इसी युद्ध के बाद दिल्ली सल्तनत जो 1206 से चली आ रही थी वो खत्म हो जाती है और मुगल साम्राज्य यहां पर शुरू हो जाता है इसी लड़ाई के बाद। बाबर का दूसरा इंपॉर्टेंट युद्ध खानवा का युद्ध, इससे रिलेटेड जितने फैक्ट्स थे वो हम ऊपर देख चुके हैं कि जिहाद का नारा देता है, गाजी की उपाधि धारण करता है। बाबर का तीसरा युद्ध था चंदेरी का युद्ध और यह युद्ध बाबर और मेदिनी राय के बीच में लड़ा जाता है। इसको लेकर भी एक कंफ्यूजिंग क्वेश्चन बनता है पेपर में, उसको क्लियर करते हुए चले। एक लड़ाई है चंदावर का युद्ध, ठीक है, और एक है चंदेरी का युद्ध, तो दोनों में कंफ्यूजन हो जाता है। चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में लड़ा गया था मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच में। यह है चंदेरी का युद्ध जो 1528 में लड़ा गया बाबर और मेदिनी राय के बीच में, इसमें भी बाबर जीत जाता है। और बाबर के द्वारा लड़ा गया अंतिम युद्ध था घाघरा का युद्ध, ये लड़ा गया पंद्रह में, जिसमें एक तरफ बाबर था, दूसरी तरफ अफगान सेना जिसका नेतृत्व महमूद लोदी कर रहा था। तो बाबर और महमूद लोदी, ज्यादातर आपको अफगान सेना देखने को मिलती है। तो इसके बीच में होता है घाघरा का युद्ध और इस युद्ध में भी बाबर जीत जाता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें बाबर के युद्धों को लेकर जो आपने याद करनी है। नेक्स्ट है हमारा, भारत के सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या कैसे बढ़ाई जा सकती है? तो सुप्रीम कोर्ट में जजेस की संख्या संसदीय कानून के द्वारा बढ़ाई जा सकती है। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। सुप्रीम कोर्ट में कई बार जजेस की संख्या को बढ़ाया गया है। आप जानते हैं सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब होती है? सुप्रीम कोर्ट की स्थापना होती है 1950 में। उस समय सुप्रीम कोर्ट में सेवन प्लस वन जजेस थे, यानी कि सात न्यायाधीश थे और एक मुख्य न्यायाधीश था। 1950 में केवल कुल आठ जजेस यहां पर होते थे। फिर 1956 में जजेस की संख्या को बढ़ाया गया और इस संख्या को आठ से बढ़ाकर दस कर दिया गया। इसके बाद 1960 में इसे 10 से बढ़ाकर 13 कर दिया। 1977 में 13 से बढ़ाकर 17 कर दिया। 1986 में 17 से बढ़ाकर इसे 26 कर दिया और फिर 2009 में इसे 30 कर दिया। वर्तमान की अगर हम बात करें, वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट में जजेस की संख्या 33 प्लस एक है। इसको आपने याद करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट में कुल जजों की संख्या 34 है, जिसमें 33 आपके अदर जज होते हैं और एक मुख्य न्यायाधीश होते हैं। नेक्स्ट है हमारा, लाठी क्लब की स्थापना निम्नलिखित में से किसने करी थी? तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लाठी क्लब, इसकी स्थापना बाल गंगाधर तिलक के द्वारा की गई थी। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। बाल गंगाधर तिलक को लेकर के दो तीन बातें आती हैं। एक तो इनको लोकमान्य तिलक के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा, इनका फेमस स्टेटमेंट, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसने कहा था? इन्होंने कहा था, 1916 के लखनऊ अधिवेशन में कहा था। ठीक है, तीसरी बात जो आपको याद करनी है, एक अंग्रेज था जिसका नाम था वैलेंटाइन शिरोल। ठीक है, इस वैलेंटाइन शिरोल की एक किताब है जिसका नाम है इंडियन अनरेस्ट, और इस किताब में इस सिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक कहा है। तो क्वेश्चन बनता है, भारतीय अशांति का जनक किसको कहते हैं? आप बताएंगे बाल गंगाधर तिलक को। किसने कहा? इस सिरोल ने कहा। कौन सी किताब में कहा? इंडिया अनरेस्ट। इसको भी याद करेंगे, बाद में तिलक इसके ऊपर मानहानि का केस भी करते हैं। बाल गंगाधर तिलक की कुछ इंपॉर्टेंट किताबें हैं, जैसे गीता रहस्य इनकी किताब का नाम है, और साथ में Arctic home of the Vedas ये किताब भी किसकी है? तिलक की है। बाल गंगाधर तिलक ने दो समाचार पत्र भी निकाले थे, एक निकाला था इन्होंने मराठा, ठीक है, और एक निकाला था इन्होंने केसरी। ये दोनों भी पूछे जाते हैं। जो मराठा अखबार था, जो मराठा समाचार पत्र था, ये इंग्लिश में आता था, और जो केसरी था ये मराठी में आता था। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति के साथ जुड़ा हुआ है? तो चतुराईपूर्ण निष्क्रियता किसके साथ जुड़ी है? ये जुड़ी है ऑप्शन डी हमारा सही आंसर होगा, जॉन लॉरेंस के साथ। जॉन लॉरेंस भारत का वाइसरॉय रहा था। अफगानिस्तान के संदर्भ में इसने जो निष्क्रियता वाली नीति थी इसको अपनाया था, जिसको शानदार निष्क्रियता बोला गया था। तो इसको आपने याद करना है, ठीक है। जॉन लॉरेंस को लेकर के कुछ इंपॉर्टेंट बातें उनको देख लेते हैं। भारत का वाइसरॉय रहा 1864 से लेकर अठारह सौ उनहत्तर में। भूटान का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर दिया गया पैंसठ में, इसी के शासनकाल में, ठीक है। अफगानिस्तान के संदर्भ में इसने अहस्तक्षेप की नीति अपनाई जिसे शानदार निष्क्रियता बोला गया। और यही हमारा क्वेश्चन था, चतुराईपूर्ण निष्क्रियता या शानदार निष्क्रियता, ठीक है। कौन है? जॉन लॉरेंस, इसका नाम आपने याद करना है। इसी के काल में उड़ीसा में भीषण अकाल पड़ता है अठारह सौ छियासठ में, और उसी के बाद भारत में पहला अकाल आयोग का गठन किया जाता है हेनरी कैंपबेल के नेतृत्व में। क्वेश्चन बनता है, भारत में पहला अकाल आयोग कब बना था? तो इसी के काल में बना था, जॉन लॉरेंस के काल में, हेनरी कैंपबेल की अध्यक्षता में। इस अकाल के बाद भारत और यूरोप के बीच समुद्री टेलीग्राफ सेवा की शुरुआत भी इसी लॉरेंस के काल में होती है अठारह सौ पैंसठ में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें जॉन लॉरेंस को लेकर के आपको इनको याद करना है। तो जॉन लॉरेंस से लेकर के क्वेश्चन आया, वाइसरॉय था, सारे इंपॉर्टेंट तथ्यों को, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन हो गया, पहला अकाल आयोग हो गया, ये वाला क्वेश्चन भूटान का किस वर्ष विलय किया गया, ये सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो हमने यहाँ पर सारे क्वेश्चंस को एक साथ रिपीट कर दिया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने अकाल तख्त की स्थापना करी थी? तो अकाल तख्त की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ये की गई थी गुरु हरगोविंद के द्वारा। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर होगा। गुरु हरगोविंद सिखों के छठे गुरु थे। इनको लेकर भी कुछ बातें पूछी जाती हैं, उनको देखते हैं। सिखों को सैन्य संगठन का इन्होंने रूप दिया। सीधा क्वेश्चन बनता है, सिखों को सैन्य संगठन का रूप किसने दिया? आप बताएंगे गुरु हरगोविंद, ठीक है। सिखों को लड़ाकू जाति के रूप में परिवर्तित करने का कार्य भी इन्होंने किया, ठीक है। अपनी रक्षा के लिए शस्त्र धारण करने की आज्ञा भी इन्होंने दी सिखों को, ये भी याद करेंगे। दो तलवार बांधकर ये गद्दी पर बैठे और दरबार में नगाड़ा बजाने की व्यवस्था भी इन्होंने शुरू करी। अकाल तख्त यानी ईश्वर के सिंहासन का इन्होंने निर्माण करवाया। अमृतसर की किलेबंदी किसने करवाई? गुरु हरगोविंद के द्वारा करवाई गई। और कश्मीर में इन्होंने किरतपुर नामक नगर बसाया था और यहीं पर 1645 में इनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें गुरु हरगोविंद को लेकर के जो आपसे पूछी जाती हैं कि सिखों को शस्त्र धारण करने की आज्ञा किसने दी, अकाल तख्त का निर्माण किसने करवाया, अमृतसर की किलेबंदी किसने करवाई, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन आपको याद करने हैं।
नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसरॉय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से किसने इस्तीफा दे दिया था? तो कल हमने पूरा इसका बैकग्राउंड देखा था, किस किसने क्या क्या प्रतिक्रिया दी उसको देखा था। अब आप इजीली कवर कर जाएंगे। कार्यकारिणी से परिषद शंकरन नायर ने दिया था। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। प्रथम दिल्ली दरबार का आयोजन किस गवर्नर जनरल के काल में किया गया था? तो पहला दिल्ली दरबार ये किसके काल में आयोजित किया गया? लिट्टन के काल में आयोजित किया गया। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। लिट्टन को लेकर भी कुछ बातें हैं, चलिए देख लेते हैं। लिट्टन 1876 से लेकर 1880 तक भारत का वाइसरॉय रहा। यह लिट्टन ओवन मेरेडिथ के नाम से कविताएं लिखता था। सीधा क्वेश्चन आता है, कौन सा वाइसरॉय ओवन मेरेडिथ के नाम से कविताएं लिखता था? लिट्टन लिखता था। इसी के काल में पहला दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया और इसी के द्वारा 1877 में फिर जो वहां की महारानी थी इंग्लैंड की विक्टोरिया, उसको केसर ए हिंद की उपाधि दी गई। इसी के काल में वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट आया था 1878 में। भारतीय सशस्त्र अधिनियम यानी इंडियन आर्म्स एक्ट इसी के काल में आया था 1878 में। काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्ट्रेच रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में दूसरे अकाल आयोग का गठन इसके काल में हुआ था। पहला अकाल आयोग हमने देखा ना कैंपबेल की अध्यक्षता में लॉरेंस के काल में। दूसरा अकाल आयोग स्ट्रेची की अध्यक्षता में बनता है 1878 में लिट्टन के काल में, ठीक है। सिविल सेवा परीक्षा की अधिकतम आयु जो 21 वर्ष थी उसको हटाकर ये 19 वर्ष कर देता है। तो एग्जाम परीक्षा उस समय शुरू हो चुकी थी सिविल सर्विसेज के लिए, आईसीएस की परीक्षा, और उसकी ये एज घटा देता है, 21 को घटाकर ये 19 कर देता है। बाद में रिपन आता है जो वापस इसको 19 से बढ़ाकर 21 कर देता है, ठीक है। द्वितीय अफगान युद्ध इसी के काल में हुआ था। जो दूसरा आंग्ल अफगान युद्ध था 1878 से 80 के बीच में चलता है, इसी के काल में हुआ था। इसको भी आपने याद करना है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें लॉर्ड लिट्टन को लेकर के जो आपसे पूछी जाएंगी। नेक्स्ट है, शरद विषुव की स्थिति कब होती है? तो देखिए शरद विषुव, विषुव यानी कि इक्विनिक्स की यहां पर बात हो रही है। हम ज्योग्राफी के अंदर पढ़ते हैं इक्विनिक्स क्या होता है। इक्विनिक्स आपका तब होता है जब सूरज की जो रोशनी होती है, सूर्य किरणें जो होती हैं भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ती हैं, यानी कि परपेंडिकुलरली पड़ती हैं, और इसकी वजह से दिन और रात बराबर हो जाते हैं, यानी कि दिन भी 12 घंटे की, रात भी 12 घंटे का। ऐसा साल में दो बार होता है, उसी को बोला जाता है शरद विषुव और बसंत विषुव। तो जो शरद विषुव होता है, जो विंटर इक्विनिक्स होता है, ये आपके 23 सितंबर को होता है, ठीक है। और जो बसंत वाला होता है वो आपके 21 मार्च को होता है। तो दोनों आपने याद करना है। यहां पर शरद पूछा था तो 23 सितंबर आंसर कर देंगे, बसंत विषुव पूछा होता 21 मार्च आंसर हो जाता। इक्विनिक्स होता क्या है? सूर्य की किरणें लंबवत पड़ेंगी भूमध्य रेखा पर, जिससे दिन और रात बराबर हो जाएंगे, ठीक है। कब कब होता है दोनों हमने देखा।
निम्नलिखित में से कौन सी जल संधि अंडमान सागर और दक्षिण चीन सागर को आपस में जोड़ती है? तो अंडमान सागर और दक्षिण चीन सागर इनको जोड़ती है मलक्का जल संधि। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। ठीक है, भारतीय मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो भारत की मुख्य भूमि का पूछा है, भारतीय भूमि का नहीं पूछा है, मुख्य भूमि का। तो इंदिरा पॉइंट इसका आंसर नहीं होगा। इंदिरा कॉइल आप जानते हैं ये उत्तरी बिंदु है भारत का सबसे सबसे दक्षिणतम बिंदु, वो भी मुख्य भूमि का, ये है केप कोमोरिन। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। इसकी कंफ्यूजन को दूर करते हुए चलते हैं। देखिए ये रहा, ये है भारत के दूरस्थ बिंदु। सबसे उत्तरी बिंदु पूछेगा इंदिरा कॉल, ये लद्दाख में पड़ता है। सबसे दक्षिणतम बिंदु पूछेगा अगर भारत का, अगर मुख्य भूमि नहीं लिखा है वहां पर, यानी आपसे दक्षिणतम बिंदु पूछा गया है भारत का, तब आंसर होगा इंदिरा पॉइंट, जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में आता है। अगर मुख्य भूमि का पूछेगा तो कन्याकुमारी, जिसका प्राचीन नाम क्या था, केप कैमोरिन, और यही ऊपर दिया गया था, ये तमिलनाडु में पड़ता है। तो कन्याकुमारी भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु है। सबसे पूर्वी बिंदु की बात करें यह है किबिथू, जो कि अरुणाचल में है, और सबसे पश्चिमी की बात करें तो यह है गुहार मोती, जो कि आपके गुजरात में है। ये भारत के दक्षिणतम, उत्तरतम और मुख्य भूमि के पूर्वी, पश्चिमी सारे बिंदु हैं जो आपको याद करने हैं। इनको लेकर भी आपका क्वेश्चन बनता है। तो एक छोटा सा टॉपिक था जिसको हमने यहीं पर कवर कर दिया। नेक्स्ट है, दिन और रात होने का कारण क्या है? तो देखिए दिन और रात होने का कारण है पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन करना। यानी कि जो पृथ्वी की, देखिए दो गतियां होती हैं, एक होती है रोटेशन, एक होती है रेवोल्यूशन। रोटेशन में पृथ्वी अपने ही एक्सिस पर घूमती है, रेवोल्यूशन में वो सूर्य के चारों ओर घूमती है। तो जो पृथ्वी में दिन और रात होते हैं ये रोटेशन के कारण होते हैं, घूर्णन गति के कारण होते हैं। इसको आपने याद करना है जब वो अपनी एक्सिस पर घूमती है। और इसी को पृथ्वी की दैनिक गति भी कहते हैं, क्योंकि इसी की वजह से दिन और रात होते हैं। अगर क्वेश्चन बनेगा पृथ्वी पर जो ऋतु परिवर्तन होता है वो किस वजह से होता है, तो वो होता है पृथ्वी की रेवोल्यूशन के कारण, जो वो सूर्य के चारों ओर घूमती है। तो इसको भी याद करेंगे, दोनों बातें पूछी जाती हैं। नेक्स्ट है हमारा वास्को डी गामा कालीकट किस वर्ष आया था? तो वास्को डी गामा पुर्तगाली था, भारत की खोज इसको बोला जाता है, यानी कि भारत आने की जो समुद्री मार्ग है उसकी खोज वास्को डी गामा के द्वारा की गई थी। ये भारत आया था चौदह सौ अट्ठानवे में। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। वास्को डी गामा को लेकर के कुछ बातें इनको यहीं पर देख लेते हैं। ये भारत आया था 17 मई चौदह सौ अट्ठानवे, डेट सहित पूछा जाता है। केप ऑफ गुड होप के रास्ते ये भारत आया था। कहां पर उतरा था? तो केरल का जो कालीकट बंदरगाह है वहां पर वास्को डिगामा उतरा था 17 मई चौदह को। इस यात्रा में इसका सहयोग किसने किया, इसका पथ प्रदर्शक कौन था? यह था अब्दुल मनीद। इसे कहीं पर अब्दुल मनीद लिखा गया है, कहीं पर अब्दुल मजीद लिखा गया है, दोनों एक ही व्यक्ति हैं। इस व्यक्ति का, वास्को डिगामा का स्वागत किसने किया कालीकट बंदरगाह पर? तो वहां का एक स्थानीय राजा था जिसका नाम था जमोरिन। दोनों को याद करेंगे। अब्दुल मनीद इसको लेकर आया, स्वागत किसने किया? जमोरिन ने किया। ये यहाँ पर मसालों के व्यापार के लिए आया, मसालों से यहाँ से मसाले लेकर ये पुर्तगाल जाता है और माना जाता है इसको 60 गुना ज्यादा फायदा मिलता है यहाँ से ले गए गए मसाले को जो ये वहां जाकर बेचता है, पूरा खर्चा निकालकर। तो जितना खर्चा इसका पुर्तगाल से भारत आने में खर्च होता है उससे 60 गुना ज्यादा फायदा इसको यहाँ के मसाले को बेचकर होता है। और ये तीन बार भारत में आया था, पहली बार चौदह सौ अट्ठानवे में, दूसरी बार पंद्रह सौ दो में और तीसरी बार पुर्तगाली गवर्नर बनकर, वाइसरॉय बनकर ये भारत आता है पंद्रह सौ चौबीस में। तो तीनों वर्ष भी आपको याद करने हैं। तो वास्को डिगामा को लेकर के ये कुछ बातें जो पूछी जाती हैं, कौन लेकर आया, स्वागत किसने किया, कहां पर उतरा, कब उतरा, कितना फायदा मिला, इस तरीके के क्वेश्चन। ठीक है, नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या इंगित करता है? तो देखिए, एक त्रिरत्न आपके बौद्ध धर्म में है और एक आपके जैन धर्म में है, दोनों पूछे जाते हैं। बौद्ध धर्म में त्रिरत्न कहा जाता है बुद्ध, धम्म और संघ को। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। और अगर हम जैन धर्म के त्रिरत्न की बात करें तो जैन धर्म में त्रिरत्न सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक चरित्र यानी आचरण को माना गया है। तो ये बौद्ध धर्म के हैं, ठीक है, इसको भी याद करेंगे, और ये जैन धर्म के हैं, इनको भी याद करेंगे, दोनों पूछे जाते हैं। बौद्ध धर्म में त्रिरत्न के साथ साथ त्रिपिटक भी हैं। तो कौन कौन से हैं त्रिपिटक बौद्ध धर्म के? एक है सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक। सुत्त पिटक में बुद्ध के उपदेशों और संवादों का संकलन है। विनय पिटक में बौद्ध संघ के आचार विचार और नियम निषेध यानी नियमों का संकलन है। इसमें विनय पिटक में बौद्ध संघ के नियम, भिक्षुओं के लिए जो नियम है। और अभिधम्म पिटक में बुद्ध के आध्यात्मिक और दार्शनिक विचारों का संकलन किया गया है। तो तीनों अलग अलग चीजें हैं, त्रिपिटक, त्रिरत्न बौद्ध धर्म के और जैन धर्म के त्रिरत्न, तीनों अलग अलग है, तीनों को आपने याद करना है। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में राजकोष का शीर्ष अधिकारी किस नाम से जाना जाता था? तो मौर्य काल में, चंद्रगुप्त मौर्य के काल में राजकोष का जो शीर्ष अधिकारी होता था उसको सन्निधाता बोला जाता था। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर यहां पर हो जाएगा। ये क्वेश्चन अलग-अलग पेपरों में तो आया ही है, साथ में Ukpsc भी इसको पहले भी पेपर में पूछ चुका है। कुछ इंपॉर्टेंट अधिकारी हैं मौर्य काल के, इनको देख लेते हैं। राजकोषीय एवं भंडागार का संरक्षक कौन था? सन्निधाता, जिसके बारे में हमने ऊपर देखा, राजकोष का प्रमुख, ठीक है।
गुप्तचर विभाग का प्रधान उसे महामात्य सर्प बोला जाता था। साम्राज्य में न्याय और राजस्व का अधिकारी उसको बोला जाता था राजुक। क्वेश्चन बनेगा मौर्य काल में न्याय और राजस्व का अधिकारी कौन होता था? राजुक होता था। महिलाओं के नैतिक आचरण को देखने वाला अधिकारी वो होता था स्त्रा अध्यक्ष। सीमावर्ती क्षेत्रों में धर्म प्रचार करने वाले अधिकारी को अनंतः महामात्र बोला जाता था। समाज में सामंजस्य की स्थिति बनाए रखना यह काम होता था धम्म महामात्रों का, ठीक है। कर निर्धारण का सर्वोच्च अधिकारी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कर निर्धारण का सर्वोच्च अधिकारी होता था समाहर्ता, यानी कि जो टैक्स ऑफिसर होता था मौर्य काल में उसी को समाहर्ता बोला जाता था। दीवानी न्यायालय का चीफ जस्टिस उसको व्यवहारिका बोला जाता था। टकसाल का जो प्रमुख अधिकारी होता था मौर्य काल में उसे सौवर्णिक बोला जाता था, ये भी इंपॉर्टेंट है। एक सौवर्णिक हो गया, समहर्ता हो गया, और एक हमने जो ऊपर देखा राजुक, और उससे पहले सन्निधाता, ठीक है। सिक्कों की जांचकर्ता प्रधान अधिकारी ये होता था रूपदर्शक। एक होता था मंडल का प्रमुख, इसे प्रदेशता बोला जाता था। योग्य अधिकारियों का प्रमुख समूह जो होता था उसके अधिकारी को आमत्य कहते थे, ठीक है। प्रधानमंत्री को अग्र आमत्य बोला जाता था और प्रमुख आमत्य नगरों के जो अधिकारी होते थे उनको महामात्य बोला जाता था। ये कुछ इंपॉर्टेंट अधिकारी मौर्य काल के जो आपको याद करने हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 370 का प्रारूप किसने तैयार किया था? तो ये क्वेश्चन भी Ukpsc इसको कर चुका है और हम भी इसको कई बार देख चुके हैं। जो आर्टिकल 370 है ये संविधान का हिस्सा बना था 17 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को, ठीक है। टेम्पररी बेस्ड पर इसको शामिल किया गया था। इस आर्टिकल के तहत जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था। इसका जो प्रारूप तैयार किया था गोपाल स्वामी अयंगर के द्वारा इसका प्रारूप तैयार किया गया था। और अनुच्छेद 370 को खत्म कब किया गया? 5 अगस्त 2019 को। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। दोनों बातें पूछी जाती हैं। नेक्स्ट है हमारा, पृथ्वी के सर्वाधिक निकटतम ग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी के निकट सबसे ग्रह कौन सा है? तो वो है शुक्र ग्रह। देखिए यहां पर पृथ्वी है, पृथ्वी की एक तरफ मंगल ग्रह है, एक तरफ आपका शुक्र ग्रह है। तो दोनों में से निकट कौन है? दोनों में से निकट है शुक्र ग्रह। तो पृथ्वी का निकटतम ग्रह है शुक्र ग्रह है, इसको आपने याद करना है। दो बातें पूछी जाती हैं, एक पूछा जाता है पृथ्वी का सबसे निकट खगोलीय पिंड कौन सा है, ठीक है। एक पूछा जाता है पृथ्वी के सबसे निकट तारा कौन सा है, और एक पूछा जाता है पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह कौन सा है। अगर खगोलीय पिंड पूछेगा तो वो है चंद्रमा, ठीक है। तारा पूछेगा तो वो है सूर्य, और ग्रह पूछेगा तो वो है शुक्र। ये तीनों आपने याद करने हैं, तीनों अलग-अलग प्रश्न हैं। तारा पूछेगा तो आप सूर्य को बताएंगे, खगोलीय पिंड पूछेगा तो चंद्रमा को बताएंगे, ग्रह पूछेगा तो शुक्र को बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण किस पल्लव शासक के द्वारा किया गया था?
तो देखिए महाबलीपुरम में रथों का निर्माण, रथ मंदिरों का निर्माण ये करवाया है नरसिंह वर्मन प्रथम ने। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। कुछ दिन पहले हमने पल्लव वंश के बारे में भी डिटेल में बात करी थी, जब हम दिल्ली सल्तनत के पहले के राजवंशों के बारे में देख रहे थे। उसी में हमने देखा था नरसिंह वर्मन प्रथम। ये महाबलीपुरम में रथ मंदिर, इनको एकाशम मंदिर भी बोला जाता है, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। एकाशम मंदिर इन्हीं को कहते हैं और ये आपके महाबलीपुरम यानी तमिलनाडु में पड़ते हैं। महाबलीपुरम आपके तमिलनाडु में है, इसको भी आपने याद करना है। नरसिंह वर्मन प्रथम पल्लव वंश का एक प्रतापी राजा था। इस वंश का संस्थापक कौन था? इस वंश का संस्थापक था सिंह विष्णु, इसको भी याद करेंगे। और इनकी राजधानी थी कांची, या जिसे कांचीपुरम भी कहते हैं, ये भी तमिलनाडु में पड़ता है, इनको आपने याद करना है। रथ मंदिरों की बात करें, इन मंदिरों का निर्माण जैसा हमने देखा नरसिंह वर्मन प्रथम ने करवाया। इनकी संख्या है यहां पर सात, इसको भी याद करेंगे, पूछा जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा जो हमारी सीरीज है TOP Gk MCQ सीरीज, जिसमें हम जीके के उन क्वेश्चंस को यहाँ पे कवर करते हैं जो आपसे एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और साथ में कोशिश करते हैं इनको पूरी डिटेल में कवर करने का। एक्स्ट्रा फैक्ट्स को यहाँ पर कवर करते हैं, साथ में चीज़ों को लिंक करते हुए पढ़ते हैं। जो टॉपिक, जिस टॉपिक से क्वेश्चन आता है कोशिश करते हैं उस टॉपिक को यहीं पर खत्म कर दें पूरे कॉन्सेप्ट के साथ। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.